हर हर महादेव। अध्याय तेईस। ब्रह्मा जी ने आगे कहा, नारद, जब हिमाचल और मैना का दुख दूर हो गया, तब उन्होंने शिवजी के चरणों पर अपना ध्यान लगाया। उधर गिरजा ने भी वन में पहुंचकर अपना स्वरूप ऋषि मुनियों जैसा बना लिया और शिवजी के अतिरिक्त सबको भुलाकर उनका ध्यान करना शुरू कर दिया। उसके बाद वो तपस्या करने के लिए श्रृंग तीर्थ गईं, जो उसी समय से गौरी शिखर के नाम से प्रसिद्ध हो गया। उन्होंने चौसठ वर्षों तक सर नीचा करके एक ही आसन में बैठकर तपस्या की। गर्मियों में आग में तपी, वर्षा काल में खुले मैदान में रहती थी और सर्दियों में जल के भीतर बैठकर कठिन तपस्या की। जब इस प्रकार के बहुत उग्र तप द्वारा भी उन्हें फल नहीं मिला तो उन्होंने एक हज़ार साल तक केवल पेड़ों के जड़ और पत्ते खाकर कठिन तपस्या की। उसके बाद एक वर्ष तक केवल हरी घास और साग खाया। फिर कुछ समय बाद केवल वायु पीकर ही तप करती रहीं। ऐसा उग्र तप करने पर भी जब उनका मनोरथ पूरा न हुआ, तब वो हिमाचल पर्वत पर लौट आईं। वहाँ उन्होंने तीन करोड़ शिवलिंग बनाए और उनका पूजन शुरू कर दिया। उन्होंने अनेक प्रकार के पुष्प गिन गिन कर उन शिव मूर्तियों पर चढ़ाए और दिन रात शिव की पूजा की, ध्यान किया, उन्हें याद किया, उसके अलावा कुछ भी न किया। वे शिवजी के प्रेम में ऐसी मग्न हुई कि उन्होंने प्राणायाम करके अपने को अपने में ही लीन कर दिया और ब्रह्म रूप में स्थित हो गईं। कई बार उन्हें भूत प्रेत की सेनाओं ने चारों ओर से घेर लिया। कई बार भूतों ने शेर, हाथी, भैंसा, बेल और चमगादड़ जैसे जानवर का रूप धारण करके उन्हें डराने की कोशिश की। जो भूत प्रेत गिरजा को डराने के लिए आते थे, उनका स्वरूप ऐसा भयानक होता था कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उनमें से अनेक के तो केवल एक ही आँख होती थी, कोई अंधा होता था तो किसी के पास हज़ारों नेत्र होते थे। कोई नाचता था तो कोई दौड़ता था, कोई मारो मारो शब्द का उच्चारण करता था और कोई गिरजा को मारने की कोशिश करता था। कोई मैना का रूप धारण करके आ जाता और कहता, गिरजे, तुम्हारे पिता ने तुम्हारे वियोग में खाना पीना छोड़ दिया है, अब वो मरने वाले हैं, इसलिए तुम घर चलो, उनकी रक्षा करो।
इस तरह भूत प्रेतों ने गिरजा के तप को भंग करने के लिए बहुत कोशिशें की, लेकिन गिरजा का ध्यान पल भर के लिए भी विचलित नहीं हुआ। वो दुगने उत्साह से शिवजी के चरणों में अपना मन लगाए रहीं। तब गिरजा के तेज से भयभीत होकर बहुत से भूत भाग गए। जो बचे, उनमें से कोई भस्म हो गया तो कोई किसी नदी में डूब कर मर गया। इस प्रकार गिरजा के ध्यान को भंग करने में सब असफल रहे। जिस स्थान पर गिरजा तपस्या कर रही थी, वह स्थान कैलाश पर्वत के समान ही सुंदर हो गया। वहाँ के निवासियों को ऐसा लगा कि वे संसार की माया को भुलाकर ब्रह्म ज्ञानी हो गए। उस स्थान पर शेर गायों के साथ खेलते थे, बिल्ली चूहों से प्यार करती थी। यदि किसी प्राणी को किसी तरीके का कष्ट होता था तो दूसरे प्राणी उसके दुख को दूर करने की कोशिश में लग जाते थे। उस स्थान पर पारस्परिक वैर विरोध का कोई नाम नहीं था। वहाँ के तालाब, नदी और नाले जल से भरे रहते थे। सब वृक्षों में अनेक तरह के फल फूल दिखाई देते थे। इस तरह वहाँ किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। गिरजा की तपस्या तीनों लोकों में ऐसी प्रसिद्ध हुई कि उसे देखने के लिए मैं खुद विष्णु जी और इंद्र जैसे लोग उस जगह जाने लगे। हम लोगों ने उन्हें इस तरह से देखा कि वे स्वयं सिद्धि रूपा हों। हम सबने उन्हें प्रणाम किया। उस समय इंद्र ने सब देवताओं को संबोधित करते हुए कहा, गिरजा जी का तप सर्वश्रेष्ठ है। तीनों लोकों में किसी भी प्राणी ने ऐसी कठिन तपस्या नहीं की। गिरजा जी को और उनके माता पिता को हज़ारों हज़ारों धन्यवाद। इस तरह गिरजा की प्रशंसा करने के बाद हम सब लोग कैलाश पर्वत पर शिव जी के पास पहुँचे। वह कैलाश पर्वत इतना सुंदर है, वहाँ छहों ऋतुएँ हर समय वर्तमान में रहती हैं। वहाँ कल कल निनादिनी गंगा जी की धारा बहुत प्रसन्न होकर बहती रहती है। वहाँ किसी को भी किसी तरीके का कोई दुख नहीं है। सब और ऋषि मुनि लोग बैठे हुए भगवान सदाशिव का ध्यान करते रहते हैं। कहीं पर कोई सिद्धजन तपस्या करते हैं तो कहीं कोई किन्नर गाना गाते हैं। कैलाश के इस आनंद को देखते हुए जब हम लोग शिव जी के समीप पहुँचे तो उन्होंने हमें योग स्थित शरीर धारण किए अपना दर्शन दिया। शिव जी के उस रूप को देखकर हमें ऐसी प्रसन्नता हुई कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उनके ललाट पर चंद्रमा विराजमान था और जटाओं से गंगा जी बह रही थीं। वे अपने मस्तक पर त्रिपुंड लगाए हुए थे और कानों में सर्पों के कुंडल पहने थे। शिवजी के उस परम सुंदर स्वरूप को देखकर हम सब लोगों ने पहले तो उन्हें दंडवत प्रणाम किया, उसके बाद उनकी प्रार्थना की।